होटल का बोला था, हमने कहा होटल भी हम नहीं जाएंगे, हमें पार्क में बैठना है, वहाँ पर अच्छा भी लगता है।
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो ये जो पार्क में जाने वाली बात हुई है कि Dilbar Babar दावत कर रहे हैं तो पार्क में जाएंगे, पार्क में अच्छा भी लगता है, मज़ा भी आती है। तो अपना खुद का भी कुछ करेंगी या सिर्फ और सिर्फ सलमा ही बनना चाहती है? अगर सलमा बनना है ना तो सात जन्म लेने पड़ेंगे, उसके बाद भी मुझे नहीं लगता तू बन पाएंगी। तो जिस तरह से ये एक्टिंग लगाई है ना सलमा बनने की और कॉपी कर रही है, हर एक चीज़ को सलमा की कॉपी कर रही है, हर एक चीज़ को, लेकिन इतनी कोशिश के बाद भी कर नहीं पा रही। सो सैड। अच्छा, आप लोगों को याद होगा ना कि जब ये सऊदी गई थी या ये नहीं गई थी उससे पहले भी और उसके बाद भी आप लोगों ने देखा होगा कि हर बारी ना ये जो पार्क में जाके खाना खाना या एंजॉय करना और बच्चे लोग को घुमाना, वहाँ ले जाके फिर अलबैग से चीज़ें खाने की लेके और पार्क में जाके खाना पीना, ये सब कौन करता है आप लोगों को पता है ना। ये सारी चीज़ें ना सलमा करती है और ये करती है हमेशा सलमा को कॉपी। मुझे ना इनकी अम्मी जो सूट की और बेटी की इतनी तारीफ़ कर रही थी ना, तो मुझे फिर से ना डर लगने लगा। किस बात का डर? आप लोगों को याद है ना जब ये सऊदी गई थी तो अम्मी रोज़ इसकी तारीफ़ करती थी, रोज़ तारीफ़ करती थी और ये है फिर बाद में क्या कांड आगे आया, क्या कांड हुआ वो तो पता ही है, सारी दुनिया को पता है। तो मुझे नहीं लगता है कि अम्मी को इसकी इतनी तारीफ़ करना चाहिए और वो फेक तारीफ़ हो रही है, फेक एक्टिंग हो रही है, जैसे कोई स्क्रिप्ट लिख के पढ़ी गई हो, उसके ऊपर काम किया जा रहा हो, वो तो साफ दिखाई दे रहा है। लेकिन इतनी ज़्यादा एक्टिंग ना करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। फिर उसके नतीजे ऐसे ऐसे निकलते हैं कि लोग फिर गटर में कूदने की बात करते हैं, नाले में गिर के अपने आप को ख़त्म करने की बात करते हैं, तो कहीं एब्रो तो कहीं अपने टकले के बाल उड़ाने की धमकियां देते हैं। तो प्लीज़ ऐसा कुछ ना करें अम्मी कि फिर से ऐसा कोई कांड हो जाए। थोड़ा सी कंट्रोल करके तारीफ़ें करें, थोड़ा सी कंट्रोल करके चने के झाड़ पे चढ़ाए इसको प्लीज़। आपको पता है ना कि ये अपने आप को कुछ ज़्यादा ही हूर परी समझ लेती है और फिर ये अपनी अदाएं दिखा दिखा के क्या क्या कांड कर लेती है, फिर ये आपको पता है ना। और रिश्ते कहाँ कहाँ कांड हो जाते हैं, कौन कौन से रिश्तों में, वो भी आपको पता है। तो प्लीज़ थोड़ा सी कंट्रोल करें। अच्छा एक बात और के मतलब पूरी फैमिली पूरी फैमिली पार्क में गई, खाना वाना बना के सब करके लेके गए, लेकिन रुबीना को किसी ने नहीं पूछा। आप लोगों ने देखा होगा तो रुबीना को किसी ने नहीं पूछा। चलो मानते हैं वो अपनी जगह पे कितनी भी गलत है या जो भी है, लेकिन ये टाइम नहीं था ना दुश्मनी निकाल के बदला लेने का। ये बंदी हर एक जगह पे बदला लेती है, हर एक जगह पे। क्या ये रुबीना की माँ नहीं है? इनके बाप अलग अलग है ना, लेकिन माँ तो अलग नहीं है। तो माँ का दिल बिल्कुल भी नहीं जल रहा बेटी के लिए। मतलब ऐसे कैसे हो सकता है? मुझे नहीं यकीन आता यार, ये सब देख के मुझे नहीं यकीन आता कि एक माँ ऐसे कैसे हो सकता है कि एक बेटी को प्यार करे, एक बेटे को प्यार करे और एक बेटी बेटा को ऐसे फेंक दे जैसे वो इसके है ही नहीं। इतने नौ महीना अपने कोख में नहीं रखा है। मुझे तो यकीन नहीं होता कि ऐसा भी दिल हो सकता है कोई माँ का। इनको देख के यकीन आ रहा है, इनको देख के पता चल रहा है कि दुनिया में ऐसे भी रिश्ते होते हैं और ऐसी भी माँ होती है। माँ के लिए मैं बिल्कुल भी नहीं बोलना चाहती, लेकिन कमेंट्स भी तो आ रहे हैं ना इतने सारे। अगर मैं नहीं भी बोलूँगी तो क्या हुआ, लोगों को ये बात समझ आ रही है, लोग बातें कर रहे हैं, तो मेरे बोल लेने से क्या हो जाएगा। और मैं है ना बहुत जने की आवाज़ हूँ, जैसे कि जब मैं वीडियो डालती हूँ ना, बहुत जने ये लिखते हैं कि दीदी हम लोग जो सोच रहे थे, हम लोग जो कहना चाहते थे ना, वो आपने ये वीडियो में कहा है। तो मैं उनके लिए ये सब कह रही हूँ कि लोगों की सोच है ना और मेरी खुद की यही चल रही है कि ऐसा भी होता है। मुझे नहीं लगता था कि कोई भी माँ अपने बच्चों में कभी फ़र्क कर सकती है। हाँ, सौतेली फ़र्क कर सकती है, सौतेला बाप फ़र्क कर सकता है, लेकिन सगी माँ अपने बच्चों में फ़र्क कैसे कर सकती है। लेकिन इनको देख के ना यकीन हो रहा है कि हाँ ऐसा भी होता है, दुनिया में ऐसी भी माँ होती है। औलादों को तो छोड़ दो, वो Dilbar Babar जो बेशरम बेहया अपनी जो दोजख भर रहे हैं और जन्नत से जो लोग हाथ धो रहे हैं ना, उन लोगों को तो छोड़ दो। उन लोग तो इतने बेगैरत है ना, इतने बेगैरत है कि उनकी सजा है ना उनको उनकी औलाद में, जब उनकी औलाद उनके साथ में यही सुलूक करेंगी ना, तब उनको समझ आएंगी कि हमने कितना गलत किया था अपनी माँ के साथ में। तो उनके ऊपर तो बात करके ही कोई फ़ायदा नहीं है। इतने ज़्यादा गिरी हुई औलाद भी मैंने नहीं देखी यार दुनिया में कि मतलब पैसे के लिए इतना गिर गए हो, इतना ज़्यादा तुम लोग गिर गए हो कि तुम लोग अपनी खाला का साथ देने के लिए अपनी माँ को छोड़ दिए।
अपनी माँ के लिए तुम लोग उल्टा सीधा बोल रहे हो, lakh लानत है तुम लोगों के ऊपर। और Dilbar Babar ये सोच के खुश हो रहे होंगे कि नानी हमें बड़ा प्यार कर रही है, नानी हमसे प्यार करती है, तो बिल्कुल भी गलत फहमी में मत रहो। तुम लोग सितारा को सपोर्ट करते हो ना उसकी गंदी हरकतों में, इसके लिए तुमको पप्पियां मिल रही है, वरना नानी तो नैना से भी मतलब बुरा बुरा नैना के लिए भी बोल चुकी है, अपनी बेटी को ही नहीं पूछ रही है, तो नानी तुम्हारी कहाँ से होगी, कहाँ से होगी? आप लोग खुद सोचो कि नानी है ना सिर्फ और सिर्फ सितारा का जो सपोर्ट कर रहा है ना, उनको गले लगा रही है, उनको पप्पियां दे रही है, उनको प्यार कर रही है और एक्टिंग के तहत दुआएं दे रही है। एक्टिंग मतलब सितारा ने करने लगाई है तो कर रहे हैं ना, खुद के दिल से करना और किसी के बोलने पे करना उसको एक्टिंग ही कहा जाता है, इसके लिए मैं एक्टिंग एक्टिंग कह रही हूँ। बाकी प्यार कितना है वो तो दिखता है, अगर इतनी ही ममता रहती ना तो पहले अपनी बेटी को पूछती। सितारा तो है ही एक नंबर की घर तोड़ू औरत, वो कब कौन से रिश्ते को साथ में लेके चली है, जो वो रुबीना को लेके चलती या वो दूसरी कोई बहनों को लेके चलती या वो ससुराल वालों को लेके चलती या वो मायके वालों को लेके चलती। वो तो है ही घर तोड़ू और एक नंबर की जल कुकड़ी और झगड़ालू औरत। वो तो हर किसी से कट ऑफ करती है, हर किसी को यूज़ करती है, हर किसी का फ़ायदा उठाती है। लेकिन अम्मी के तो दिल में ममता रहना चाहिए था, यहाँ पे दिखना चाहिए था कि सितारा अगर तुमको नहीं भी जम रहा है तो क्या हुआ, मेरी बेटी है, मैं आई हूँ तो उसको मेरे पास रहने दो। लेकिन सितारा ने मतलब अम्मी ने, सितारा की अम्मी ने ऐसा कुछ भी नहीं की। खैर जैसे मैंने दो वीडियो में बता चुकी हूँ, चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात आएंगी, ज़रूर आएंगी और बहुत जल्दी आएंगी। और सितारा को ना शर्म आनी चाहिए, डूब के मर जाना चाहिए कि अम्मी को ये सब करने लगा रही है, बोलने लगा रही है और लोग अब अम्मी के ऊपर बातें कर रहे हैं। इसका जो मेन है ना, जो रिस्पॉन्सिबल बनता है वो सितारा है। सितारा की वजह से अम्मी के ऊपर इतनी बातें हो रही है, लोग इतना कुछ कह रहे हैं इसकी अम्मी को ना, वो है ना सारा कुछ सितारा को क्रेडिट जाता है, क्योंकि सितारा ना ये सब एक्टिंग करने लगाएंगी अम्मी को, ना अम्मी को ये सब बोलने लगाएंगी और ना ही लोग अम्मी के ऊपर बातें करेंगे। तो बड़ा ही दुख हो रहा है मुझे कि ये कैसी बेटी है, अपने चैनल के लिए, अपने डॉलर के लिए अपनी माँ को गंदा कर रही है। lakh लानत है इसके ऊपर।
हाँ, जब बचपन से जिसका बोलते थे फिर हुआ तो आपका भी वही है ना।
चांद का टुकड़ा है।
हाँ बिल्कुल।
कैसा लगा मेरा मजाक?
अल्लाह माफ करे, बहुत मनहूस लग रहे हो, मत करो, रहने दो, रहने दो, बहुत बुरे लग रहे हो, तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया।
तो सही में ये वाली लाइन के ऊपर मुझे इतनी हंसी आई है कि झाड़ू वाली चुड़ैल की आप लोगों ने नाक देखी होगी, इतनी लंबी है कि ये पाकिस्तान में बैठ के सऊदी में नाक घुसेड़ लेती है। बताओ, इतनी लंबी नाक और आवाज़ तो अल्लाह तौबा बोलना नहीं चाहिए, नाक अल्लाह अल्लाह ने बनाई है, आवाज़ भी अल्लाह ने बनाई है, लेकिन वो जो जलालत वो बकती है झूठ झूठ और कहानियाँ बना बना के, और वो जो दूसरों के घरों में नाक घुसेड़ घुसेड़ के लोगों के रिश्ते ख़राब करती है, इसके लिए मैं नाक का और आवाज़ का कह रही हूँ। तो ये इतनी गलीच और गंदी औरत कह रहा है चांद का टुकड़ा है। वाह भाई वाह, अगर ये चांद का टुकड़ा है तो फिर तो तेरी तो ज़िंदगी हाँ जन्नत है, तुझे तो ऊपर दोज़ख ज़रूर मिलेंगी, बेवड़े ज़रूर मिलेंगी। खैर हाँ ये देखिए ये नवी कहानी। फिर हम बातें करते हैं तो इन लोग कहते हैं कि ये सब बातें लेकर आ रहे हो, ये सब बातें कर रहे हो, ये सब बातें क्यों कर रहे हो, क्यों गंदा कर रहे हो। तो भाई हम थोड़ी लेकर आते हैं, ये लोग खुद ही लेकर आते हैं ना। अब आज नवी कहानी कौन सी लेकर आए इन लोगों ने? सितारा ने खुद बताई कि इन लोगों ने लव मैरिज की है। फारूक ने खुद बताया कि इन लोगों की लव मैरिज हुई है, है ना। मतलब कि इनके घर में, मैं तो ऐसे सोचती हूँ ना कि एक सलमा को और एक दो बंदों को छोड़ के बाकी को तो दूरबीन लेके ढूंढना चाहिए कि इनके घर में ऐसा कोई बंदा है जो ऐसी सब घटिया हरकतें नहीं किया हो। कोई तो होगा, कोई तो होगा ये लव शब और ये सब अफेयर और शादी से पहले मुंह काला कर लेना, ये सब नहीं करके इज्जत से शादी किया हो और उनके रिश्ते ऐसे हो जिसके ऊपर बातें नहीं हो रही हो। कोई है ऐसा यार? होगा तो ढूंढ के बताओ, क्योंकि देखो अब ये नवी स्टोरी खुद लेकर आ रहे हैं कि इनका अफेयर था और बाद में इन लोगों ने लव मैरिज की है। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा है यार, बहुत अच्छा है कि मतलब आपस में ही लोग लगे पड़े थे, वो उसके साथ, वो उसके साथ, कोई किसके साथ। बहुत ही घटिया है यार, बहुत ही ज़्यादा घटिया इनका घर है। जितने भी लोग ब्लॉगर है ना, एक दो को छोड़ के, खासकर सलमा को छोड़ के, बाकी सब इतने घटिया इनके रिश्ते हैं। यकीन नहीं हो रहा है कि मतलब कोई रिश्ता ऐसा नहीं है कि बिना अफेयर के, बिना लव के, बिना ये सब गंदगी के इनके रिश्ते हुए होंगे। अब जाहिर सी बात है कि लव मैरिज हुई है तो अफेयर भी हुआ होगा, कुछ ना कुछ ऐसा हुआ होगा ना जिसकी वजह से फिर ये शादी करनी पड़ी होगी। lakh लानत है इनके ऊपर। और मुझे लगता है कि इसको ना ये चांद का टुकड़ा है ना, नशे में ही दिखी होगी जरूर। ये नशे में था तभी इसको चांद का दुक <laughs> चांद का टुकड़ा नजर आई थी ये, वरना कोई समझदार और सेंसिबल बंदा होता ना तो उसको समझ में आता कि ये हाँ, घर तोड़ू औरत, नाक घुसेड़ने वाली औरत है, तो उसको समझ आता तो वो कभी इसको चांद का टुकड़ा नहीं बोलता।
भाई चांद का टुकड़ा है ये, देखो ये है चांद का टुकड़ा, lakh लानत है अल्लाह, तौबा तौबा। वैसे इसका जो चांद का टुकड़ा है ना बेवड़े का, हाँ, तो ये है भी बड़ा गिरा हुआ, मतलब इसको इतनी बदनाम किया, इतनी गंदी गंदी बातें की इसके बारे में Dilbar ने कि हमने भी आवाज़ उठाई थी इसके हक में। और इतनी इसकी मतलब क्या कहूँ, कपड़ा फाड़ के इसकी बेइज्जती की थी वाईटी पे Dilbar ने। और बड़ा ही अफसोस होता है देख के कि उनके घर पे खाने चले जाती है। और आज भी पार्क में दिल Babar के साथ में हाथ मिला रही थी, देख के इतना अफसोस हुआ। और कह रही थी मेरे पास में, मतलब अब क्या बताऊं कि पीठ पीछे ये बातें हुई है कि मैं मजबूर हूँ अपने हस्बैंड से ना, मैं मजबूर हूँ, इसके लिए मैं उनसे मिल लेती हूँ, इसके लिए मुझे जाना पड़ता है, बाकी मैं नहीं उनसे रिश्ता रखना चाहती, मेरे हस्बैंड से मजबूर होके रिश्ता रखना पड़ता है। तो हस्बैंड ने मजबूर करके कहा था कि झाड़ू वाली चुड़ैल उनसे हाथ है मिला के हैंडशेक कर। वाह भाई वाह, ये छिछोरापना तुम लोग के घर में अच्छा चलता है, है ना? फिर बोल देते हैं कि हम लोग मजबूर थे, लानती। तो ये देखो कि एक बात मैं और बताऊं कि इसको अम्मी अब्बू से कितना प्यार है, और इसको नजमा को भी, सितारा को भी ये बात आज वीडियो में साबित हो गई कि लोग कितना प्यार करते हैं। कि ये देखो कि अब्बू को जाना था आँख का चेकअप कराने के लिए, ना Dilbar साथ गया, ना Babar गया, और ना फारूक गया, ना नजमा खुद गई, जो अब्बू अब्बू करती रहती है ना, नजमा खुद भी साथ नहीं गई, ना सितारा गई, ना सितारा का चाचू गया, कोई भी साथ में नहीं गया। कौन गया? सितारा के जेठ, सितारा का जेठ अपने साथ में लेके गया। सोचो आप लोग के ससुराल वाले कितने खराब है सितारा के, के वो जो सितारा के अब्बू है, जिसको ये अब्बू बोलने के लिए बड़ा ही शर्माती है, इसको शर्म आती है अपने अब्बू को अब्बू बोलने। वैसे शर्माना तो अब मुझे नहीं लगता इसका बनता है, क्योंकि सारी दुनिया को पता है अब वो तेरे अब्बू है तो तू बोल सकती है। तो उनको किसी और के साथ में हॉस्पिटल भेज के इन लोग पार्क में पार्टी करने के लिए आ गए। और इतना इसने बोली कि अभी वो आ जाएंगे, अभी आ जाएंगे, लेकिन फिर आ, मतलब इन लोगों ने खाना भी खा लिया, इन लोगों ने इंजॉय भी कर लिया, वहीं रात भी हो गई, मतलब इंजॉय करते करते वहाँ से क्या नाम है Dilbar Babar के घर पे रात भी हो गई। और इनके अब्बू का कोई पता नहीं था, इन लोगों से खाना भी उतर गया बिना अब्बू के साथ में। तो चलो नहीं गए नहीं गए, लेकिन इनसे बिना अब्बू के खाना भी उतर गया। यहाँ पे इनकी मोहब्बत दिखाई दे दी, यहाँ तक के नजमा की भी, जो बड़ा अब्बू अब्बू करती है।
तो समझ में आ गया कि कितना प्यार है ना और कितना यूज़ करने के लिए इसने बुलाई है अम्मी अब्बू को, वो भी समझ में आ गया। तो फिर बाद में लोग आधी रात को जब घर गए तब अब्बू घर पे दिखे, वरना पूरे एंजॉय करते टाइम पे अब्बू घर पे नहीं थे। और ना ही तो अम्मी यार, अम्मी को तो इसने कंटेंट के लिए बुलाया है, तो अम्मी को भी इसने जाने नहीं दी अब्बू के साथ हॉस्पिटल चेकअप के लिए। सोचो आप लोग कितना प्यार करती है ना सितारा, और कितना कंटेंट के लिए बुलाई है, कितना यूज़ कर रही है, वो तो दिख गया आज, अच्छे से दिख गया। Dilbar Babar के घर पे गए थे तो वहाँ पे झूठ मूठ का ऐसे हंस रहे, हिल हिल के हंस हंस के दिखा रहे हैं कि हम लोग ऐसा वीडियो बना के डालेंगे तो कोई जलेगा, तो भाई कोई नहीं जलेगा, बल्कि लोग सोच रहे हैं कि इतनी भी फेक एक्टिंग कौन कर सकता है यार। तुम लोग की एक्टिंग तो देखो, फ्लॉप एक्टिंग कर रहे हो तुम लोग, ऐसे हंसने की, ऐसे हिल हिल के आगे पीछे हिल हिल के हंस के तुम लोग समझ रहे हो तुम लोग जला लोगे किसी को, तो कोई नहीं जल रहा बहन, कोई भी नहीं जल रहा, बल्कि लोग तुम लोगों के ऊपर हंस रहे कि तुम लोग कितनी फेक एक्टिंग कर रहे हो यार। एक्टिंग कर भी रहे हो तो थोड़ी ऐसी करो जो रियल दिखे। वहाँ पे तुम लोग म्यूजिक डाल देते हो ताकि पब्लिक को पता नहीं चले कि ऐसा कौन सा जोक मारा है जो तुम लोगों ने हंसा है। तो जोक तो वहाँ कुछ नहीं होता, सिर्फ स्क्रिप्ट के हिसाब से हंसना होता है, तो मुंह पे हंसी नहीं रहती है, लेकिन वो जबड़ा फाड़ के ही लेते हो और म्यूजिक डाल देते हो कि कोई जल जाएगा, गलत फहमी के शिकार। और बोल रही है कि अम्मी को मना की थी गिफ्ट मत लेके आना, अम्मी की तबीयत ख़राब थी, अम्मी ने कैसे शॉपिंग की, मैंने मना की थी शॉपिंग करने नहीं जाना, मैं यहीं से ला के दे दूँगी, आप बांट लेना। तो अगर के दो दो रुपये वाले अगर दुपट्टे अम्मी ने बांट दिए तो वो भी इसको दिखाना ज़रूरी था। अम्मी इतनी दूर से इसका कंटेंट बन के आ गई तो वो भी दिख रहा है पब्लिक को। तेरे लिए तो अम्मी वहाँ से कंटेंट बन के आ गई भाई। अगर दो रुपये वाले दुपट्टे किसी को बांट दिए तो बहुत बड़ी बात नहीं हो गई। और जो तू बता रही है अम्मी बीमार थी फिर भी अम्मी ने शॉपिंग करके आई, तो सबको पता है कि अम्मी ने कितनी शॉपिंग की है और सलमा ने कितनी शॉपिंग करवाई है। सलमा ने सारा कुछ घर बैठे बैठे लाके दिया है, ठीक है। और रही बात पैसे की, वो तो तुझे भी पता है कि अम्मी के कितने पैसे खर्चा होते हैं और सलमा खुद कितने लगा देती है। तो तेरी गिरी हुई हरकतें ना तेरे पास रख, थोड़ा शर्म कर, डूब के मर। कितना झूठ बोलेंगी, कितना कंटेंट के लिए झूठ बोलेंगी, lakh लानत है। और ये जो पप्पिया जप्पिया चालू है ना, एक्टिंग है ना थोड़ी सी ओवर हो रही है, थोड़ी सी कम कर दे, थोड़ी सी कम करेंगी ना तो थोड़ी सी रियल लगेंगी, मुझे ऐसा लगता है कि लगेंगी। बाकी एक्टिंग बहुत ज़्यादा ओवर हो रही है, थोड़ी सी कम कर, ठीक है। तो आप लोगों को क्या लगता है कि मैंने सही कहा ना, एक्टिंग थोड़ी सी ओवर हो रही ना, थोड़ी नहीं मुझे लगता है थोड़ी ज़्यादा ही ओवर एक्टिंग हो रही है, तो थोड़ी सी कम करना तो बनता है ना। तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आप लोगों को लग रही है कि नहीं लग रही है ओवर एक्टिंग, क्योंकि मुझे तो लग रही है पप्पियाँ देना, गले लगना और एक दूसरे के ऊपर गिर जाना, मुझे थोड़ी सी ओवर एक्टिंग लग रही है। बाकी आपको क्या लग रहा है मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। तो ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना, पसंद आएंगी तो लाइक करना, शेयर करना, यार लाइक और शेयर भी कर दिया करो। चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।